अस्सलाम वालेकुम। आज 15 नवंबर 2023 है और आज की हमारी प्रेजेंटेशन Market की करंट सिचुएशन के हवाले से। काफ़ी सारी Market में इस तरह की बातें हैं कि कि Market अब साठ हज़ार जाएगी, सत्तर हज़ार जाएगी और ऊपर ही जाएगी, नीचे भी जा सकती है अचानक से। तो इस तरह सिचुएशन में क्या किया जाए? काफ़ी सारे लोग अपने ऑर्डर्स मजीद बाय कर रहे हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं सब कुछ sell कर दो। तो इस सिचुएशन में क्या किया जाए? अच्छा, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं सबसे पहले आपको बताऊँ, ये आज की मेरी वीडियो खुसूसन तौर पर लॉन्ग टर्म वालों के लिए, शॉर्ट टर्म वालों के लिए नहीं है। लॉन्ग टर्म वालों के लिए सबसे पहले हम Market सिचुएशन देखते हैं। 56,000 है, वॉल्यूम 306 मिलियन का वॉल्यूम रहा, जो कि मेरे ख्याल में बहुत अच्छा नंबर है। वॉल्यूम वॉल्यूम अच्छा रहा, Market में ज़्यादा चेंज नहीं आया। तो बेसिकली ये एक चीज़ इंडिकेट करता है, ज़्यादा बाइंग एंड सेलिंग प्रेशर बिल्कुल इक्वल है ना। ऐसा नहीं जो बाय कर रहे हैं सिर्फ बाय कर रहे हैं, अगर सिर्फ बाय करते तो पॉइंट्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं और सिर्फ sell कर रहे हो तो भी इसी तरह पॉइंट्स नेगेटिव में होते हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं है, काफ़ी ज़्यादा इक्वल लोग बाय भी करें sell भी करें। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि Market अब छप्पन हज़ार छः सौ अस्सी पे पहुंच गई है। मेरे ख्याल में ये हिस्ट्री का हाईएस्ट बन गया। मेरे ख्याल तीन या अगर मैं पाँच साल पे भी जाऊँ तो इस पाँच साल में के हाई पर तो पहुंच गई है फिलहाल, दो हज़ार उन्नीस से अगर देखते हैं तो, और यहाँ पे मजीद डेटा नहीं है, तो पाँच साल के हाई पे पहुंच गई है। तो मैं ये समझता हूँ अब क्या किया जाए इस सिचुएशन में। हम अपने हमारे जो लॉन्ग टर्म वाले शेयर्स थे, जो मेरे पांच शेयर मैंने रिकमेंड किए थे, जिसमें engro, hubco, pol, kapco, उनको देखते हैं उनकी क्या सिचुएशन है। सबसे पहले लेके आता हूँ मैं engro. अच्छा, ये पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पे हूँ और सब कुछ इसमें पब्लिकली अवेलेबल है, तो ये हम डेटा बिल्कुल कंफर्टेबली यूज कर सकते हैं। सबसे पहले engro कॉर्पोरेशन की बात की जाए। engro कॉर्पोरेशन मुझे याद है हम आ, मैंने बाई कॉल की दी थी, ढाई सौ के करीब मिले तो ले लो, और आप पिछली वीडियोस में जाके देख सकते हैं। और हमने उठाया भी था ढाई सौ पे, अच्छा खासा। मैंने दो सौ दो सौ अट्ठावन, टू फिफ्टी एट पे मैंने उठाया था और मैं मैंने आज इसको sell आउट कर दिया। अच्छी खासी quantity two ninety three point fifty या सिक्सटी पे मैंने sell आउट कर दी। और इसकी वजह ये कि मैं, मैं मेरा एक टारगेट था कि ये वो टारगेट हिट कर दिया और मैंने इसको sell कर दिया। इसकी वजह एक तो पहली वजह ये कि मुझे सम, मैं समझता हूँ कि Market में फ़िलहाल करेक्शन की ज़रूरत है। हो सकता है साठ हज़ार पे जाए, कोई इसमें शक नहीं, जा सकती है, क्योंकि अभी फ़िलहाल इलेक्शन की हाइप की वजह से Market ऊपर जाएगी, ठीक, तो हो सकता है जाए।
तो मैंने सोचा कि सेफ अप्रोच ये करी कि प्रॉफिट ले लिया और, और जब Market ऊपर जाती है तो करेक्शन भी Market की नीड है, तो अगर नीचे जाएगा तो मैं मजीद लेके थोड़ा शॉर्ट टर्म मैंने अपनी लॉन्ग टर्म पोजीशन है थोड़ा सा और मजीद इंप्रूव कर लूँगा एक चीज़। तो engro मैंने यहाँ पे sell कर दिया। मेरा इनिशियल टारगेट 300 था, 280 था जो मैंने मीट किया, मैंने उस पर sell नहीं किया, मुझे Market ऊपर लग रही थी। अब मैंने two ninety three and half पे मैंने आज sell आउट कर दिया। मैं समझता हूँ मैं थोड़ा नीचे आएगा फिर ले लूंगा, इवन 280 पे भी आएगा तो मैं अगर मैं 5000 शेयर्स ले रहा हूँ तो अच्छा खासा प्रॉफिट है। फिर इसके बाद जाते हैं, कंपनी स्ट्रांग है अभी फिलहाल 2 महीने में कुछ नहीं होने वाला, फरवरी में इसके रिजल्ट्स आएंगे, तब तक पोटेंशियल है कि तब तक, अ, फरवरी जब रिजल्ट के नियर बाय डेट पहुंचेगी तब ये जाके इसमें मूवमेंट नजर आएगी। तो कोई एक्टिविटी नहीं है तो इसलिए मैं समझता हूँ अभी नीचे आना बनता है कनेक्शन के साथ। दूसरा शेयर चले जाते हैं Pakistan oil field. Pakistan oil field 424 पे चले गए। अच्छा, ये एक वाहिद शेयर है जो मुझे लगता है Market जितनी ऊपर गई है लेकिन इसमें ऊपर जाने का इम्पैक्ट नहीं आया। आप <coughs> जुलाई और जून की रिप-, अ, ब्रोकर्स रिपोर्ट्स वगैरह देख लें, सब ब्रोकर ने कमिट किया था कि 520 550 पे जाएगा, अ, इस क्वार्टर में, थर्ड क्वार्टर में, इस साल के आखिर में। मुझे फिलहाल अगर 56,000 में Market चले गए, ये सिर्फ 424 तक गया तो मैं नहीं समझता ये जाएगा उस प्राइस पे। लेकिन अभी मैं ये समझता हूँ ये, ये इस तरह परफॉर्म नहीं किया जिस तरह परफॉर्म करना चाहिए था। तो मुझे लगता है कि I think ये जिसके पास है वो उसको sell ना करे, इसमें होल्ड करे एक चीज़। तो डिस्पाइट Market करेक्शन आएगी, मैं ये समझता हूँ इस पे ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, तो उसको आप होल्ड करें के रखें। चार सौ के, 400 के अराउंड मेरी बाय कॉल थी और मैं अभी भी इस पे स्टिक हूँ, मजीद इसमें बाइंग ना करें, 400 के अराउंड इसको बाय करना फॉर लॉन्ग टर्म। और जो अभी एक्सपेक्टेशन है Market की करेक्शन की, तो इसको sell नहीं करें, keep it as it is. Hubco पे आते हैं, मेरा तीसरा शेयर hubco। hubco ने आज डिक्लाइनिंग आई, मुझे इसकी खास पैसे वजह नहीं पता है क्यों नीचे गिरा है Market में, लेकिन जो देखते हैं क्या है। हम्म, सोल्ड। hubco की मुझे खास वजह नहीं पता कि क्यों आज करेक्शन लिए, लेकिन मैं समझता हूँ hubco का जो टारगेट था ना 120 का और 125 का, वो इसने मीट आउट कर दिया। अगर किसी के पास है, मेरे पास था, मैंने इसको बेच दिया था 2 दिन पहले 122 पे शायद, तो मैं समझता हूँ इसको आप sell कर दें। अभी इसमें वैल्यू नीचे आएगी, इसकी वजह से ट्रू वैल्यू 120 से 22 के दरमियान इसकी ट्रू वैल्यू है, जो इसकी बुक वैल्यू भी यही बनती है। तो इस मेरे ख्याल में अगर इस वैल्यू पे आप sell करते हैं और बाद में आपको लाजमी मौका मिलेगा, ऐसा ना समझे मौका नहीं मिलेगा, मिलेगा। कंपनी की अर्निंग ग्रोथ बहुत स्ट्रांगली हुई है, तभी मैंने लॉन्ग टर्म में रिकमेंड किया था। I suggest at this point इसको sell करो और फिर इसको आगे जाके जब Market करेक्ट होगी तो ये सौ, सौ से नीचे नब्बे, नब्बे पे आए तो वेरी गुड टू एंटर। ये वैसे हम ये शेयर, अ, मैंने 64 पे उठाया हुआ था जनवरी में, और एक साल में मेरा ख्याल है ऑलमोस्ट रिटर्न भी इसने दिया डिविडेंड की शक्ल में, प्लस वैल्यू में भी तकरीबन डबल ही हो गया 63 से अगर देखा जाए, तकरीबन डबल हुआ है।
Good good company currently currently यही स्ट्रेटेजी है कि sell करें एंड वेट करें Market करेक्शन का। अब तीसरा आता है, hubco हो गया, engro हो गया, pol नो pol हो चुका है, hubco हो चुका है, engro हो चुका है, kapco. अच्छा, kapco का क्या सीन है? kapco में काफी मिला जुली बातें लोगों की। अच्छा, kapco में इस करंटली सिचुएशन वो Market करेक्ट भी करती है, मैं इसको sell का मेरा कॉल नहीं है, इसकी मैं वजह बताता क्यों। kapco तकरीबन आठ रुपए डिविडेंड देता है, ठीक है, इस हिसाब से अभी भी वेरी गुड प्राइस पे, अभी भी जिसको एंटर होना हो लॉन्ग टर्म के लिए हो सकता है, कोई मसला नहीं, लेकिन इसलिए मैं इसको sell नहीं करूंगा। मैं नहीं समझता ये नीचे गिरेगा। क्यों? क्योंकि इस अब लोगों को क्लियरेंस आ गई, लोगों को अवेयरनेस आ गई कि ये कंपनी पावर कंपनी नहीं, एक इन्वेस्टमेंट कंपनी है। तो इस वजह से मुझे लगता है कि इसको आप sell ना करें और यहाँ पे प्रॉफिट टेक ना करें। अगर Market करेक्ट करती नीचे भी आता है तो कोई बात नहीं, इन रिटर्न वाइज आपको अच्छा रिटर्न देगा। अब अभी काफ़ी सारे लोगों ने बाईस तेईस पे उठाया हुआ है, मैंने भी साढ़े बाईस पे उठाया हुआ है, वापस मैंने मजीद टॉप अप किया था, मेरी एवरेज बाइंग साढ़े चौबीस है। तो मैं समझता हूँ कि <coughs> मैं इसको sell नहीं करूंगा और मैं इसको रहने दूंगा फॉर लॉन्ग टर्म, क्योंकि कौन अच्छा अच्छा गेन देता है। तो इस पे मेरी बाय कॉल या sell कॉल नहीं है, इसको होल्ड कॉल है। इसके अलावा रिसेंटली हमने मैंने पाक ये सारे लॉन्ग टर्म वाले चार शेयर थे जिसको मैंने बार बार जिक्र करता था। मीज़ान बैंक मैंने मैंने लिया था कुछ टाइम के लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन मैं मैंने फिर sell आउट कर दिया और मैं नहीं समझता अब इसको अब फिलहाल लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें। बैंकिंग पे टैक्स का एक इम्पैक्ट आने वाला है, इसलिए मैं मजीद ना बैंक के लिए फ्रेश बाइंग कॉल दे रहा हूँ, और जिसका जो पहले से पड़ा हुआ उसको होल्ड करें। सौ के एक सौ बीस के करीब काफ़ी सारे लोगों ने लिया था जब मैंने बाय कॉल दी थी, तो उसको होल्ड करें, गुड फॉर डिविडेंड यील्ड। लेकिन for new fresh entry not recommended. अगर किसी को sell आउट करना है तो मैं मूविंग फॉरवर्ड मीज़ान को अपने लॉन्ग टर्म में नहीं रखूंगा, तो आप इसको sell करना, मुझसे एक्सपेक्ट नहीं करना कि मैं इस पर कोई भी वीडियो बनाऊंगा। अब इसके अलावा लॉन्ग टर्म वाले मैंने तकरीबन सारे शेयर का जिक्र कर दिया। अब मैं शॉर्ट टर्म का मैंने कोई जिक्र नहीं किया। Pakistan state Pakistan state oil पे मैंने तो कुछ टाइम आज ही वीडियो बनाई थी जिसपे मैंने जिक्र किया था, पीएसओ ने एक टारगेट अचीव कर लिया। तो मैं समझता हूँ पीएसओ अगर किसी के पास है, good for long term, sorry इसने टारगेट अचीव किया तो यहाँ पे आप एग्जिट कर लें। काफ़ी सारे लोग सजेस्ट कर रहे हैं कि ये भी वन सेवेंटी एटी पे आएगा। आज सजेस्ट टेक द प्रॉफिट, इसमें जितना कमाना था कमा लिया हमने। अब इसको Market को करेक्ट करेगी, नीचे आएगा, वॉलेटाइल शेयर है लाजमी नीचे आएगा, फिर हम इस पर फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। Not now but but after correction.
और और मेरा नहीं ख्याल मैंने कोई भी लॉन्ग टर्म के बारे में बताया था, बस यही मेरी राय, फ्रेश बाइंग से तो फिलहाल अवॉइड करें। और Market ऊपर जा रही है इसका मतलब ही नहीं आपको जो जो चीज़ आपको मिल रही है आप ले लें, क्योंकि सब चीज़ ऊपर ही जाएगी, ऐसा नहीं है। इस अप्रोच पे चलेंगे नुकसान ही होगा। I suggest जब हर रैली में कमाना नहीं होता, कुछ रैली में आपने सिर्फ देखना भी होता है। आप देखें इस Market किस सिचुएशन में आती है, एक हफ्ता दस दिन देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि हमें इन्वेस्ट करना चाहिए था नहीं करना था। तो अभी वेट करें Market करेक्शन का, फिर फर्दर और फ्रेश बाइंग लेंगे। पाकिस्तान ऑयल फील्ड के एक्सेप्ट पाकिस्तान ऑयल फील्ड मुझे लगता है किसी में भी आप अभी फिलहाल एंटर ना होना, ठीक है। Thank you so much, जज़ाकल्लाह। कोई भी इंप्रूवमेंट पॉइंट हो वीडियो में लाजमी बताना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।